चलो बच्चों, तो आज हम लोग मैथ्स में चैप्टर नंबर 9 कंटिन्यू करते हैं, जिसका नाम है ALGEBRAIC EXPRESSION AND IDENTITIES। देखो, इस चैप्टर में कल हमने EXPRESSION किसे कहते हैं वो समझा था ना, कि जब नंबर के साथ अल्फ़ाबेट मतलब कि वेरिएबल भी दिया हुआ हो तो उसे EXPRESSION कहते हैं, बराबर। कि जिनमें कोएफिशिएंट किसे कहते हैं, वेरिएबल, पावर, ये सब हमने देखे थे। EXPRESSION के टाइप्स भी हमने देखे थे, मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, याद है ना। आज हमें उसके आगे कंटिन्यू करना है, जो पॉइंट है addition and subtraction of expressions. Addition and subtraction, आपकी टेक्स्ट बुक साथ में रखो। एक्सरसाइज 9.1 में क्वेश्चन नंबर 3 है, एक्सरसाइज 9.1 क्वेश्चन नंबर 3 कि जिसके अंदर हमें एडिशन ऑफ EXPRESSION करना है। यहाँ पे सब ये एक्सप्रेशंस मतलब कि भाई ये अल्फ़ाबेट एंड वेरिएबल्स दिए गए हैं, बराबर, नंबर्स दिए गए हैं, उनका हमें एडिशन करना है। तो जब भी एडिशन करना हो ना, तो ये चीज़ ध्यान दो, इनमें एडिशन हमेशा लाइक टर्म्स का होता है। इन टर्म्स का जब एडिशन करना है तो एडिशन हमेशा लाइक टर्म का होता है। तो लाइक टर्म्स किसे कहते हैं, अब समझना पहले ये पॉइंट कि देखो, सिर्फ अगर ऐसा करना हो ना कि टू प्लस फाइव, तो टू प्लस फाइव सेवन, ये तो खाली नंबर का प्लस हुआ, नंबर का। लेकिन जब EXPRESSION का प्लस करना हो तो उसमें पहले लाइक टर्म ढूंढते हैं। लाइक टर्म ये कहलाते हैं कि अगर कोई ऐसा दिया हुआ है कि two A square B, two A square B, कोई भी ऐसा नंबर हो ना, ये पीछे अल्फ़ाबेट दिए हुए हैं, ये वेरिएबल्स हुए, टू ए स्क्वायर बी, और दूसरा दिया हुआ है फाइव ए स्क्वायर बी, तो अगर पीछे के अल्फ़ाबेट सेम हो ना, पीछे के वेरिएबल्स पावर वो अगर सेम हो तो वो कहलाए ये लाइक टर्म है, बरोबर ना। जब पीछे के वेरिएबल्स और अल्फ़ाबेट सेम हो, सब पावर भी सेम हो, तो ये लाइक टर्म कहलाते हैं। और उनका ही प्लस माइनस होता है कि अगर कोई नंबर ऐसा भी दिया हुआ हो ना थ्री ए बी स्क्वायर, तो ये ए स्क्वायर बी है, ये ए बी स्क्वायर है, ये दोनों अलग-अलग हैं, तो ये कहलाए अनलाइक टर्म्स। इनका प्लस माइनस नहीं होगा कभी भी। ये ए स्क्वायर बी, ये ए बी स्क्वायर, तो ये अलग-अलग हो गए ना, इनका कभी भी प्लस माइनस नहीं होगा। जो लाइक टर्म्स मतलब जो सेम होंगे प्लस माइनस उन्हीं का ही होगा, बराबर ना। फिर प्लस माइनस ऐसे होता है कि सपोज अगर ऐसा हो two x square y square z, ये 2 में ऐसा, और 5 में भी अगर ऐसा ही दिया हुआ हो five x square y square z, अगर ये दोनों लाइक टर्म हो तो ही प्लस होगा, फिर से बोल रहा हूँ। अनलाइक टर्म्स कि अगर यहाँ ऐसे होता कि फाइव एक्स वाई जेड तो इनका प्लस माइनस होता ही नहीं, इनका प्लस माइनस नहीं होता, उसको एज इट इज़ ही लिख देते, बराबर। ये दोनों सेम होने चाहिए पीछे के वेरिएबल्स एंड पावर्स, तो ही वो लाइक टर्म कहलाते हैं और तो ही उनका प्लस माइनस होता है। फिर अगर ऐसा हो ना कि हाँ X square Y square Z, अब ये दोनों सेम है, दोनों लाइक टर्म है, तो लाइक टर्म हो ना तो खाली नंबर का प्लस कर देते हैं। लाइक टर्म्स हो तो क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ नंबर का प्लस। नंबर का प्लस मतलब ये टू प्लस फाइव सेवन, और ये अल्फ़ाबेट का प्लस मत करना कि two and two X four लिख दो, नहीं, अल्फ़ाबेट सेम ही रहेंगे, पीछे के अल्फ़ाबेट सेम ही रहते हैं, सिर्फ प्लस किसका होता है तो नंबर का, जो कोएफिशिएंट कहलाता है ना, बराबर ना, अल्फ़ाबेट के आगे आया हुआ नंबर ये कोएफिशिएंट, तो सिर्फ कोएफिशिएंट का प्लस होता है, पीछे सेम ही रहते हैं। तो इनका जो प्लस करना है, यहाँ पे मैंने चारों क्वेश्चन लिखे हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के, तो प्लस कैसे करेंगे, यही चीज़ ध्यान देना कि पहले लाइक टर्म कौन से हैं, बराबर, लाइक टर्म होने चाहिए, और अगर लाइक टर्म हो ना तो खाली आगे के नंबर का प्लस माइनस कर दो, बराबर। देखो जैसे कि ये पहला देखें कि फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन थ्री में पहला दिया हुआ है, यहाँ है ना कॉमा करके लिखा हुआ है, कॉमा करके ये तीन टर्म है तो उन तीनों का प्लस करना है। ये कॉमा करके जो जो दिए हुए हैं उन सबका प्लस, कि जैसे पहला A B minus B C, दूसरा B C minus C A, तीसरा C A minus A B, तो इन तीनों का प्लस। तो देखो प्लस कैसे करेंगे, सबसे पहले जो पहला टर्म है उस, उसको तो सेम टू सेम लिख दो कि पहला टर्म वही है A B minus B C, फिर प्लस करके दूसरा लिखो कि दूसरा कौन सा है, B C minus C A, B C minus C A. लेकिन अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखते हैं कि जो लाइक टर्म्स हो तो उसके नीचे वही टर्म लिखते हैं, कि जैसे देखो दूसरे में ये बी सी माइनस सी है तो बी सी, तो बी सी बी सी के नीचे ही आएगा, बराबर ना, उसके नीचे ही, उसको आगे पीछे नहीं लिखेंगे। ऐसे मत लिख देना यहाँ पर कि बी सी माइनस सी ए जो दिया हुआ है उसको एज इट इज़ लिख दूँ प्लस करके, तो ये गलत है, ऐसे नहीं लिखते। अगर ये बी सी दिया हुआ है तो उसको बी सी के नीचे ही लिखना है, बी सी और माइनस सी ए, तो सी ए तो नहीं है ना यहाँ पर, नहीं हो अगर तो उसको अलग से लिखो, नहीं हो तो क्या करें, अलग से लिखो उसे कि भाई बी सी और ये माइनस सी ए अलग से, ए बी के नीचे तो सी ए नहीं आएगा ना, ए बी के नीचे ए बी होना चाहिए। ये बी सी है तो बी सी के नीचे बी सी और सी ए नहीं है तो उसको अलग से लिखो।
समझे? और फिर प्लस करके, फिर प्लस करके ये तीसरा number C A minus A B, तो अब ये सी ए, तो सी ए को सी ए के नीचे लिखो, सी ए तो उसको सी ए के नीचे लिखो, एंड माइनस ए बी तो ए बी को ए बी के नीचे लिखो, बराबर। माइनस ए बी तो माइनस ए बी के नीचे लिखेंगे माइनस ए बी, हाँ आगे माइनस दिया हुआ है तो माइनस ही रखेंगे, ये तो वो एडिशन का प्लस है, यहाँ ए बी के नीचे क्या आएगा माइनस ए बी, फिर इनका प्लस करेंगे, बराबर। प्लस करते वक्त ये अरेंजमेंट खास ध्यान रखना कि देखो पहला नंबर तो सेम टू सेम लिख दोगे A B minus B C, फिर दूसरा जब लिखो ना तो जो लाइक टर्म हो उसके नीचे ही लिखो कि जैसे बी सी के नीचे ही बी सी, अब बी सी के आगे कोई साइन नहीं है तो यहाँ पे भी कोई साइन नहीं गिनेंगे, उसे प्लस ही गिनेंगे फिर, बराबर। फिर यहाँ सी ए के आगे माइनस है तो वो सी ए अलग से लिखा माइनस। फिर ये तीसरा नंबर जब लिखो सी ए तो यहाँ सी ए के आगे कुछ भी साइन नहीं है तो कुछ भी नहीं रखेंगे, से सी ए के नीचे सी ए लिखेंगे, कोई साइन नहीं मतलब उसे प्लस गिना जाता है, बराबर ना। कोई साइन ना हो तो उसे क्या गिनते हैं, प्लस गिनते हैं। और ये माइनस ए बी तो ए बी के नीचे लिखेंगे माइनस ए बी, बराबर। तो देखो अब जो इनका प्लस करें ना तो अब प्लस ऐसे होगा लाइक टर्म का प्लस, कि जैसे यहाँ ए बी ए बी, अब जब प्लस करते हैं तो खाली आगे के कोएफिशिएंट का प्लस करते हैं। अब यहाँ कुछ कोएफिशिएंट है, ए बी के आगे कुछ भी नहीं तो उसे वन गिनते हैं, क्या गिनते हैं कोएफिशिएंट वन। यहाँ पे भी ए बी के आगे कुछ भी नहीं तो वन गिनते हैं। तो मतलब ऐसे गिन लो कि ये ए बी के आगे कुछ नहीं वन और ये माइनस वन, तो वन माइनस वन कितना हो जाएगा ज़ीरो। फिर ज़ीरो के आगे ए बी नहीं लिखते, वो ज़ीरो ही हुआ, बराबर ना, ज़ीरो ही हो गया उसमें कि ये A B one minus one तो ज़ीरो। वैसे ही बी सी में भी देखो, इसके आगे भी कुछ भी नहीं तो वन, इसके आगे भी कुछ नहीं तो वन, तो ये माइनस वन और यहाँ कुछ साइन नहीं है तो प्लस वन, तो ये भी माइनस वन और प्लस वन कितना हो जाएगा ज़ीरो हो जाएगा। बी सी का answer भी ज़ीरो हुआ। और सी ए में देखो इसके आगे कुछ नहीं तो प्लस वन ही गिनेंगे ना, यहाँ पे ये माइनस वन और यहाँ प्लस वन, ये भी माइनस वन और प्लस वन कितना हो जाएगा ज़ीरो हो जाएगा, मतलब ये सी ए के आगे भी हो जाएगा ज़ीरो। तो तीनों का प्लस किया तो answer क्या मिला हमें, answer मिल गया ज़ीरो। समझ आया एडिशन कैसे करना है, बराबर। अब जैसे ये सेकंड दिया हुआ है कि यहाँ पर, यहाँ पर थ्री स्टेप्स हैं, बराबर ना, थ्री टर्म है, A minus B plus A B, यहाँ B minus C plus B C, C minus A plus A C, बराबर, ऐसे इसमें दिया हुआ है। तो अब इन तीनों का प्लस करें ना, तीनों का प्लस करते वक्त भी वैसा ही कि जैसे पहला टर्म तो एज इट इज़ लिख दो, पहला टर्म सेम टू सेम लिख दो उसमें, कि जैसे पहला टर्म इसमें दिया हुआ है A minus B plus A B, ये पहला टर्म सेम। अब जब दूसरा टर्म लिखो ना, ये प्लस करके यहाँ आगे प्लस करके दूसरा टर्म लिखना है, तो जब दूसरा टर्म लिखो तो उसमें ध्यान दिया करो कि जो लाइक टर्म्स के नीचे लाइक टर्म आना चाहिए। अगर लाइक टर्म ना हो तो उसे अलग से लिख दो, पीछे अलग से लिख दो इन तीनों के बाद। कि जैसे ये दूसरा टर्म है B minus C plus B C, तो ये बी, तो बी है कहीं पर, है ना, ये बी, तो ये बी है तो बी के नीचे बी लिख दो, बराबर। फिर माइनस सी, तो माइनस सी है यहाँ पे कहीं ऊपर, उसका लाइक टर्म नहीं है ना, तो उसके अलग से लिखो, ये माइनस सी, इसके अलग, ये तीन के बाद अलग से माइनस सी, और प्लस बी सी, तो बी सी है ऊपर कहीं लाइक टर्म नहीं है, तो वो बी सी को भी अलग से लिखो प्लस बी सी, बराबर। फिर ये तीसरा प्लस करके तीसरा लिखें C minus A plus A C, तो ये सी, तो सी है कहीं पर, तो हाँ है, ये सी यहाँ पे है ना, तो ये सी यहाँ पे लिख दें, बराबर। आगे कोई साइन नहीं तो कुछ नहीं लिखेंगे, माइनस हो तो माइनस लिखा करो। कि जैसे ये माइनस ए, तो ए है कहीं पे, तो ये ए है ना, तो ए के नीचे ए होना चाहिए। माइनस ए तो यहाँ पर भी लिख देंगे माइनस ए, इसी लाइन में, ये तीसरी वाली लाइन में। और ए सी, तो कहीं पे ए सी है नहीं है ना, ए सी लाइक टर्म, तो ए सी अलग से लिखो, इसके बाद अलग से, ऐसे मत लिख देना सी के नीचे फिर यहाँ पर ए सी प्लस ए सी, यहाँ पे लिख दो प्लस ए सी नहीं चलेगा, बी सी के नीचे बी सी होना चाहिए, ए सी नहीं, तो वो ए सी अलग से लिखो, बी सी के बाद यहाँ पर ए सी, बराबर। और फिर इनका प्लस माइनस कर दो, कि जैसे एक एक करके पहले ये, तो देखो ये प्लस ए और minus A, plus A minus A cut हो जाएगा, यहाँ ज़ीरो, भले आप ज़ीरो ना लिखो तो चलेगा। कि देखो ये प्लस ए और माइनस ए ये दोनों कट हो गए ना। दूसरा स्टेप ये है, ये देखो माइनस बी और प्लस बी, तो इसकी तरह ही जैसे यहाँ पे भी किया है, ये माइनस बी के आगे कुछ भी नहीं तो समझो वन है, ये माइनस वन और प्लस वन ज़ीरो हो गया ना, तो ये माइनस बी और प्लस बी वो कट हो जाएगा। फिर तीसरा ए बी, अब ए बी के नीचे कुछ भी नहीं है तो उसको एज it is लिख दो प्लस ए बी, बराबर ना, ए बी के नीचे कुछ भी नहीं तो उसको एज it is लिख दो। फिर ये माइनस सी और प्लस सी, तो minus C and plus C ये दोनों भी कट हो जाएंगे, नीचे ज़ीरो, कुछ भी नहीं बचेगा। फिर ये बी सी, तो देखो बी सी के नीचे कुछ भी नहीं है तो उसे लिखेंगे प्लस बी सी।
बराबर। और यहाँ ए सी, ए सी के नीचे भी कुछ भी नहीं तो उसे भी लिख दें प्लस ए सी। तो ये answer मिल गया कि इन तीनों का प्लस किया तो answer क्या मिला, A B plus B C plus A C, बराबर। ये एडिशन हो गया ना इसका। आई बात समझ में? ऐसे ही देखो थर्ड वाला, कि थर्ड वाले में देखें, थर्ड वाले में ये कॉमा करके ये दो ही दिए हुए हैं, ये फर्स्ट एंड सेकंड, तो उनका प्लस करें कि उसमें भी देखो पहला तो एज it is लिख दिया करो कि two P square Q square minus three P Q plus four. अब जब ये दूसरा लिखो ना तो दूसरा लिखते वक्त हर एक टर्म उसके नीचे ही लिखा करो कि जैसे कि ये फाइव, तो फाइव मतलब खाली नंबर है, तो खाली नंबर कौन सा उसके नीचे ही लिखा करो। यहाँ आगे कुछ भी नहीं तो प्लस साइन देंगे, इनका प्लस ना, तो फाइव इसके नीचे आएगा, बराबर, फाइव उसके नीचे आएगा फोर के नीचे। फिर ये सेवन पी क्यू, तो देखो पी क्यू वाला और कोई है, है ना, ये पी क्यू ये लाइक टर्म कहलाता है ना, तो ये सेवन पी क्यू किसके नीचे आएगा, इस थ्री पी क्यू के नीचे। आगे अगर प्लस है ना तो यहाँ पे भी प्लस लिखेंगे, प्लस सेवन पी क्यू, यहाँ पे कुछ साइन नहीं तो भले प्लस दे सकते हो। और ये minus three P square Q square, तो देखो पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर है ना, ये दोनों लाइक टर्म्स है ना, तो उसके नीचे आएगा ये कि minus three P square and Q square. समझ आई बात? ऐसे हुआ ना, टर्म के नीचे टर्म लिखे ना, लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म। अब इनका प्लस माइनस करें एक एक स्टेप, कि जैसे पहले इसमें तो देखो ये टू और ये माइनस थ्री, आगे प्लस नहीं, ये तो माइनस हो गया ना, तो ये टू और माइनस थ्री, तो टू माइनस थ्री कितना होता है, माइनस वन होता है। खाली नंबर ही देखा करो उसमें कि टू माइनस थ्री कितना, तो माइनस वन, माइनस वन और पीछे अल्फाबेट तो वही लिखेंगे P square and Q square, बराबर। फिर दूसरा ये कि देखो ये माइनस थ्री और प्लस सेवन, तो minus plus minus, minus three plus seven, seven में से थ्री जाएंगे तो फोर बचेगा, बड़ा नंबर प्लस सेवन है तो प्लस फोर बचेगा, प्लस फोर और अल्फाबेट वही रहेंगे P Q, four P Q, बराबर। और आखिरी में ये कि जैसे प्लस फोर और प्लस फाइव, तो plus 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 four and five कितना हो जाएगा, नाइन। तो ये हमारा answer हो गया, बराबर। ये answer हो गया ना, minus one P square Q square plus four P Q plus nine. समझ आई बात? ऐसे ही इसमें अब इनका प्लस करें तो इनके प्लस में भी देखो ये one two three four comma करके ये चार चीज़ें दी गई हैं, बराबर ना। कॉमा करके यहाँ पर ये चारों चीज़ें दी गई है। यहाँ पर ये पहला एल स्क्वायर एम स्क्वायर, फिर M square N square, N square L square, और यहाँ ये प्लस है, हाँ, मैंने कॉमा कर दिया यहाँ पर, ये प्लस है two L M two M N two N L, तो कोई बात नहीं, एक एक करके लिखो। ये पहला स्टेप कॉमा के लिए पहला स्टेप, तो पहला तो ये सेम टू सेम ही लिख देंगे, L square plus M square. फिर ये दूसरा, दूसरे में देखो एम स्क्वायर, तो एम स्क्वायर के नीचे एम स्क्वायर होना चाहिए, तो यहाँ पे आगे प्लस कर दें, प्लस ये एम स्क्वायर, तो उसके नीचे ही लिखें एम स्क्वायर, और एन स्क्वायर, एन नहीं है ना तो एन लिखें अलग से कि ये एन स्क्वायर अलग से प्लस एन स्क्वायर। फिर प्लस करके तीसरा, ये प्लस करके अब जो तीसरा नंबर लिखें N square and L square, तो ये एन स्क्वायर, अब एन स्क्वायर एन स्क्वायर के नीचे होना चाहिए, लाइक टर्म्स होने चाहिए ना, तो ये एन स्क्वायर के नीचे ही लिखें ये एन स्क्वायर, बरोबर। और ये एल स्क्वायर, तो एल स्क्वायर होना चाहिए एल स्क्वायर के नीचे, तो यहाँ प्लस एल स्क्वायर है तो उसके नीचे ही लिखें ये प्लस एल स्क्वायर, आगे प्लस लिखा हुआ है भले ना लिखें वो, बराबर। तो देखो एन स्क्वायर एन स्क्वायर के नीचे, एल स्क्वायर एल स्क्वायर के नीचे, और प्लस प्लस ये फोर्थ वाला two L M two M N two N L, तो ये एल एम, एल एम है कहीं पे, ये एल स्क्वायर है, एल एम कहीं पे है नहीं है ना, तो उसको एल एम अलग से लिख दे, इन तीनों को अलग से लिख दे, क्योंकि L M M N N L वो कहीं पे है ही नहीं, तो उसको इसके बाद एन के बाद अलग से लिख दें कि टू एल एम बराबर plus two L M plus two M N plus two N L, ऐसे हो गया ना। आप लोग टेक्स्ट बुक में लिखोगे ना एक एक लाइन में तो वो और क्लियर होगा कि उसके नीचे ही वही नंबर होना चाहिए सब, बराबर है। तो अब इनका प्लस करें, जैसे कि देखो एल स्क्वायर और एल स्क्वायर, तो यहाँ पे सब प्लस में ही है, एल स्क्वायर के आगे कोई नंबर नहीं तो क्या गिनते हैं, वन गिनते हैं, तो समझो वन प्लस वन ये हो गया टू, टू एल स्क्वायर, ऐसे हो गया ना। फिर ये एम स्क्वायर और एम स्क्वायर, इसके आगे भी कुछ भी नहीं तो प्लस ही गिना जाएगा, तो यहाँ पर भी अगर प्लस गिने तो वन प्लस वन टू, यहाँ हो जाएगा plus two M square, two M square. फिर ये N square and N square, तो एन स्क्वायर और एन स्क्वायर कितना हो जाएगा टू एन स्क्वायर, यहाँ पे हो जाएगा प्लस टू एन स्क्वायर, ऐसे हो जाएगा ना। ये हो गया ना सब तीनों का प्लस, और इसमें इसका कुछ भी नहीं है तो इसको एज it is लिख दें, plus two L M plus two M N plus two N L. तो ये जो चारों का प्लस किया तो टोटल प्लस ये आया ना फिर, बराबर। आई बात समझ में, एडिशन कैसे करना है? एडिशन करते वक्त हमेशा जो लाइक टर्म्स हो उन्हीं का ही प्लस किया करो, लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म होना चाहिए तो ही वो एडिशन कहलाएगा।
क्लियर? अब जैसे एडिशन देखा, अब ऐसे ही आपकी एक्सरसाइज का फोर्थ क्वेश्चन सब्ट्रैक्शन वाले क्वेश्चंस देखें, बराबर ना। चलो देखो कि अब ऐसे ही हम लोग इसमें सब्ट्रैक्शन देखें। आपकी एक्सरसाइज 9.1 में फोर्थ वाला क्वेश्चन है सब्ट्रैक्शन का, कि अब सब्ट्रैक्शन का ऐसा ही क्वेश्चन देखें तो देखो जैसे कि पहला दिया हुआ है उसमें कि four A minus seven A B plus three B plus twelve from twelve A minus nine A B plus five B minus three, इनका सब्ट्रैक्ट करना है ना। तो सब्ट्रैक्ट करते वक्त भी वैसे ही लिखा करो, लाइक टर्म्स के नीचे लाइक टर्म। अब इसमें जब ऐसे दिया हो कि फ्रॉम दिस ये माइनस करना है, फ्रॉम दिस, फ्रॉम दिस मतलब पहले ये नंबर लिखते हैं ना, पहले ये नंबर लिखते हैं फिर उसमें से ये माइनस करेंगे। लिखा हुआ है ना फ्रॉम दिस, तो हमेशा पहले ये नंबर लिखेंगे ना फ्रॉम वाला पहले। तो अब यहाँ ध्यान देना कि सबसे पहले ये नंबर लिखें कि ये twelve A minus nine A B plus five B minus three, उसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे माइनस ये नंबर, बराबर, माइनस वो नंबर करेंगे। अब ये नंबर लिखते वक्त ध्यान देना लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म आना चाहिए, कि जैसे फोर ए तो ये ए के नीचे ए आना चाहिए, तो उसके नीचे लिख दें ये फोर ए, बराबर। फिर सेवन ए बी तो ये ए बी के नीचे ए बी आना चाहिए, उसके नीचे लिख दें माइनस सेवन ए बी, बराबर। थ्री बी तो बी के नीचे बी आना चाहिए, इसे लिख दें प्लस थ्री बी और प्लस ट्वेल्व तो नंबर के नीचे नंबर आना चाहिए प्लस ट्वेल्व। अब इनका माइनस करना है, लेकिन माइनस करते वक्त अब यहाँ ध्यान दो, मेन पॉइंट यहाँ पे ही है, जो एडिशन में ये चेंजेस नहीं होते लेकिन माइनस करते वक्त चेंज करना पड़ता है। माइनस करते वक्त जो नीचे आप ये टर्म लिख रहे हो इन सबकी साइन चेंज करनी होती है, क्योंकि जब माइनस करते हैं ना तो इन सबकी साइन बदल जाती है नीचे के टर्म में, बरोबर, समझ आ रहा है। मतलब क्या करेंगे, जब माइनस करेंगे ना, ये तो आगे जस्ट फॉर्मूला का माइनस लगाया, यहाँ फोर ए फोर प्लस में है ना, यहाँ देखो फोर के आगे कोई भी साइन नहीं थी, वो प्लस में है तो उसकी साइन हो जाएगी माइनस, ये माइनस सेवन है तो उसका हो जाएगा प्लस सेवन। ये खाली सब्ट्रैक्ट में ही साइन चेंज करते हैं और याद करके, ऐसे ही अगर कर दोगे तो वो answer गलत हुआ। माइनस की जगह प्लस सेवन, प्लस थ्री की जगह माइनस थ्री, प्लस ट्वेल्व की जगह माइनस ट्वेल्व, फिर वो चेंज की गई साइन देखेंगे, इन साइन को नहीं। तो यहाँ पर सब्ट्रैक्शन में सबसे पहले साइन चेंज करते हैं, और चाहिए तो इसे मत लगाओ, कंफ्यूजन हो ना तो उसे मत लगाया करो, आगे साइन मत लगाओ। पहले ये नंबर लिखा, उसके नीचे ये नंबर लिख दिया, अब नीचे वाले सभी नंबर की साइन चेंज कर देंगे कि जैसे प्लस फोर है तो यहाँ ब्रैकेट में लिख दो माइनस, कि ये माइनस हो गया।
ये माइनस की जगह हो गया प्लस, ये प्लस की साइन चेंज करके हो गई माइनस, और ये प्लस की जगह हो गया माइनस, बराबर। ऐसे साइन खास चेंज करेंगे। अब प्लस माइनस करें। अब जैसे पहला देखें कि ये 12 और नीचे माइनस फोर, माइनस गिनेंगे ऐसे तो 12 माइनस फोर, ट्वेल्व माइनस फोर कितने बचेंगे, 8 होगा। तो 12 माइनस फोर होगा 8, एट ए, बड़ा नंबर 12 प्लस में है तो यहाँ प्लस, यहाँ कोई साइन नहीं। फिर इसमें तो इसमें देखा करो माइनस नाइन और प्लस सेवन, अब इसे नहीं देखना है, अब ये साइन काम की नहीं है, ये वाले साइन देखते हैं कि माइनस नाइन और प्लस सेवन, तो माइनस नाइन और plus seven, minus plus minus, nine में से सेवन जाएंगे तो टू बचेगा, बड़ा नंबर नाइन माइनस में है तो माइनस टू होगा, बराबर ना। ध्यान देना, इस साइन को नहीं देखना है, अब ये देखना है। तो ये माइनस नाइन और प्लस सेवन तो माइनस टू, माइनस टू पीछे लगेगा ए बी, बराबर। अल्फाबेट तो सेम टू सेम ही लिख देंगे। फिर इसमें ये प्लस फाइव और माइनस थ्री, इसे अब नहीं देखेंगे, ये देखेंगे प्लस फाइव और माइनस थ्री, तो प्लस माइनस माइनस, इसमें से भी फाइव में से थ्री जाएगा तो टू बचेगा, टू बी, बड़ा नंबर फाइव प्लस में है तो प्लस टू बी, ठीक है। फिर इसमें कि ये माइनस थ्री और माइनस ट्वेल्व, तो ये माइनस माइनस प्लस, ये माइनस माइनस प्लस, बराबर ना। इसे नहीं देखेंगे, ये देखेंगे, ये माइनस ये माइनस, तो minus minus plus, twelve and three कितना हो जाएगा फिफ्टीन, नंबर फिफ्टीन, लेकिन साइन माइनस की रहेगी, तो साइन माइनस की माइनस फिफ्टीन, बराबर, ऐसे हो जाएगा ना। तो ये answer आया दोनों का सब्ट्रैक्ट करने पर, बराबर। ऐसे इसमें देखो कि जैसे इसमें से फ्रॉम ये, भाई इसमें से ये माइनस करना है, तो इनमें भी ऐसा ही लिखे ना, अगर फ्रॉम करके दिया हुआ है तो पहले ये वाला नंबर कि ये five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z, और इसके नीचे तो इसके नीचे ये नंबर लिखो, लेकिन स-, ये ध्यान देना लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म, कि जैसे ये थ्री एक्स वाई तो एक्स वाई के नीचे एक्स वाई होना चाहिए, तो थ्री एक्स वाई यहीं पे लिखेंगे, ये थ्री एक्स वाई, फिर ये फाइव वाई जेड तो वाई जेड के नीचे वाई जेड होना चाहिए, तो यहाँ पे लिख देंगे प्लस फाइव वाई जेड, बराबर। उसके बाद सेवन जेड एक्स, तो ये जेड एक्स के नीचे जेड एक्स होना चाहिए, उसके नीचे लिखेंगे माइनस सेवन जेड एक्स, और इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो कुछ भी नहीं, इसमें और नहीं है ना, तो उसको ऐसे ही रहने देंगे।
बराबर। अब क्या करें, तो अब इनकी साइन चेंज कर दें, नीचे वाले नंबर की ऊपर वाले नंबर की साइन नहीं चेंज करते। तो ये प्लस है तो ये minus three x Y Z, ये प्लस की जगह हो जाएगा माइनस फाइव वाई जेड, और ये माइनस की जगह हो जाएगा plus, plus seven Z X. Okay, ऐसे आ गया ना ये। तो अब इनका प्लस माइनस करें, जैसे पहला ये फाइव और ये माइनस थ्री, तो फाइव माइनस थ्री कितना बचेगा, टू बचेगा। तो फाइव माइनस थ्री यहाँ पर टू, नंबर ही देखा करो प्लस माइनस में, ये टू बड़ा नंबर फाइव प्लस में है तो ये प्लस टू और पीछे एक्स वाई। यहाँ पे ये माइनस टू और माइनस फाइव, तो माइनस टू और minus five minus minus plus, तो टू एंड फाइव कितना हो जाएगा, सेवन। ये माइनस ना, ये साइन नहीं देखेंगे, ये देखेंगे, तो minus minus plus, two and five seven, sign minus की रहेगी, साइन बड़े नंबर की रहती है, बड़ा नंबर फाइव माइनस में है ना, इसे नहीं देखते, अब यही देखते हैं। तो माइनस सेवन पीछे वही लिखेंगे वाई जेड। अब इसमें ये माइनस टू और प्लस सेवन, तो ये minus plus minus, minus plus minus, seven में से टू जाएगा तो फाइव बचेगा। साइन बड़े नंबर की देते हैं, बड़ा नंबर सेवन प्लस में है तो प्लस फाइव, प्लस फाइव पीछे वही रहेगा जेड एक्स, बराबर। और ये नंबर आखिरी वैसे ही होगा plus ten X Y Z, उसमें तो नीचे कोई प्लस माइनस नहीं है ना, और इसकी तो साइन भी नहीं बदली, वही का वही रहेगा। तो ये आया answer, दोनों का सब्ट्रैक्ट किया तो ये answer मिला, बराबर। ऐसे इसमें थर्ड वाला भी है कि जैसे ये फ्रॉम ये दिया हुआ है कि भाई इसमें से ये माइनस करना है, तो ये फ्रॉम करके दिया हुआ है, पहले ये नंबर लिखे ना, बराबर ना, पहले उसे लिखें। तो यहाँ के answer में लिखें पहले उसे कि पहले ये 18 minus three P minus eleven Q plus five P Q minus two P Q square और plus five P square Q, और इसके नीचे पहला नंबर सेम टू सेम पूरा, उसके नीचे ये, अब देखना जिसके नीचे जो नंबर हो वही लिखेंगे कि जैसे पहला है फोर पी स्क्वायर क्यू, तो पी स्क्वायर क्यू क्या कहाँ पे आएगा, यहाँ पर ना, तो उसके नीचे लिखेंगे फोर पी स्क्वायर क्यू, आगे कोई साइन नहीं तो प्लस दे देंगे, इसके आगे कुछ भी नहीं तो प्लस लिख दें, बराबर। फिर ये माइनस थ्री पी क्यू, तो पी क्यू के नीचे पी क्यू आएगा ना, ये पी क्यू है उसके नीचे, तो माइनस थ्री पी क्यू यहाँ पे भी लिख दें माइनस थ्री पी क्यू।
बराबर। फिर तीसरा फाइव पी क्यू स्क्वायर, तो पी क्यू स्क्वायर वो पी क्यू स्क्वायर के नीचे आएगा, यहाँ plus five P Q square तो ये plus five P Q square उसके नीचे ही लिखेंगे ना वो लाइक टर्म्स। फिर आखिरी में eight P minus eight P, तो ये पी के नीचे पी आएगा, इसके नीचे लिखेंगे माइनस एट पी, बराबर। उसके बाद प्लस सेवन क्यू, तो क्यू के नीचे क्यू आएगा, उसके नीचे लिखेंगे प्लस सेवन क्यू, ठीक है। और आखिरी में ये खाली नंबर है माइनस टेन, तो खाली नंबर के नीचे लिखेंगे माइनस टेन। ऐसे हुआ ना, हर एक नंबर के नीचे लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म ही होना चाहिए। अब, अब इनका सब्ट्रैक्ट करें, और सब्ट्रैक्ट करने के लिए पहले सबकी साइन चेंज कर देंगे, सबकी साइन। जैसे पहले माइनस टेन दिया हुआ है तो उसकी जगह पे लिख देंगे प्लस टेन, बराबर ना, माइनस का प्लस हो जाएगा यहाँ पर, ये माइनस है तो इसका भी प्लस, ये प्लस का माइनस, ये माइनस का प्लस, खाली नीचे वाले नंबर में ये प्लस का माइनस और ये प्लस का माइनस, ऐसे होगा ना, बराबर। तो अब, अब इनका प्लस माइनस करें, जैसे कि ये 18 और ये प्लस टेन, तो 18 प्लस टेन कितना हो जाएगा 28। अब तो ये प्लस हो गई ना, माइनस की साइन बदल के प्लस, और ये भी प्लस में, तो ये 18 और 10 कितना हो जाएगा 28 हो जाएगा, प्लस 28, तो यहाँ पे लिख देना सिर्फ 28। फिर ये पी वाला नंबर कि ये माइनस थ्री पी और plus eight P, minus three P plus eight P, तो इसमें कैसे होगा कि ये माइनस और ये प्लस, तो minus plus minus, minus plus minus, तो 8 में से 3 जाएगा तो कितना बचेगा 5 बचेगा, फाइव पी, और बड़ा नंबर 8 प्लस में है ना तो प्लस फाइव पी बचेगा, ठीक है। फिर इसमें ये minus eleven minus seven, sign बदल गई ना माइनस, तो ये minus minus plus, minus minus plus, तो 11 और 7 कितने हो जाएंगे 18, 18 हो जाएगा, एटीन क्यू, और साइन बड़े नंबर की रहेगी माइनस एटीन क्यू। इसमें भी ये प्लस फाइव और प्लस थ्री, तो दोनों प्लस प्लस तो प्लस ही होगा, फाइव और थ्री कितना हो जाएगा एट, एट पी क्यू, और साइन रहेगी यहाँ पर प्लस में, दोनों प्लस में ही है ना। फिर इसमें कि देखो माइनस टू और माइनस फाइव, तो ये भी minus minus plus, minus minus plus, तो टू और फाइव कितना हो जाएगा seven, seven P Q square.
Seven P Q square, sign बड़े नंबर की रहती है तो बड़ा नंबर फाइव माइनस में है तो minus seven P Q square, बराबर। एक एक स्टेप सब, और आखिरी में ये प्लस फाइव और माइनस फोर, तो plus five and minus four, plus minus minus, plus minus minus, five में से फोर जाएगा तो वन बचेगा, कि वन पी स्क्वायर क्यू, और बड़ा नंबर फाइव प्लस में है तो प्लस वन बचेगा, तो ये हुआ इनका माइनस। आई बात समझ में? ठीक है, सब्ट्रैक्ट कैसे करना है ध्यान आ रहा है ना। देखो एडिशन और सब्ट्रैक्शन दोनों सेम है, खाली चेंज क्या है पता है कि सब्ट्रैक्शन में यहाँ सबकी साइन बदलनी पड़ती है पहले, बराबर। जैसे यहाँ पे किया सबकी साइन पहले बदलनी पड़ती है, एडिशन में डायरेक्ट कर देते हैं, सब्ट्रैक्शन में पहले सबकी साइन चेंज करेंगे फिर करेंगे उसमें। समझ आई ना बात है? तो आज जैसे हमने ये एक्सरसाइज के ये सम्स देखे ना एडिशन और सब्ट्रैक्शन के, अब ऐसे ही इनके आगे के सम्स दूसरे टॉपिक्स वो अब हम लोग कल के वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.